Hello friends, welcome to ixamBee. I am Susheel Ragade, ex manager Reserve Bank of India. और IFSCA का जो एग्ज़ाम है बस अभी कल ही है, आज ट्वेल्थ मई है, मैं वीडियो बना रहा हूँ और फर्स्ट टाइम ये एग्ज़ाम हो रहा है, तो इसीलिए सब स्टूडेंट्स फर्स्ट टाइम ही ये एक्सपीरियंस ले रहे हैं। ऐसा कोई है नहीं कि जो सेकंड टाइम एग्ज़ाम दे रहा है, तो इसलिए आपको ज़्यादा टेंशन नहीं लेना है। और अभी लास्ट डे है आपका, अभी ट्वेंटी फोर आवर से भी कम टाइम बचा है आपका एक एक्चुअल एग्ज़ाम के लिए। तो मैं यहाँ पे कुछ आपको टिप्स देना चाहता हूँ और ये एक हंड्रेड एम सी क्यूज़ है, इसकी एक मैंने फाइल बनाई है, वो आप यहाँ पे डाउनलोड करके एक बार जस्ट गो थ्रू कीजिए, आपका सारा पढ़ाई हो चुका है। और अगर आपने ixamBee का कोर्स पहले लिया था तो अभी जो लास्ट फाइव टेस्ट है मैंने एक बार फिर से उसको प्रूफ रीड करके अपलोड किया, तो आप एक बार गो थ्रू कीजिए। टू फिफ्टी क्वेश्चन है, आपको हार्डली दो घंटे लगेंगे, तो एक फाइनल आपका एक रिवीजन वहाँ पे हो जाएगा। तो चलो वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पे देखो ये पांच पॉइंट है। जो पहला पॉइंट है ना, ये बहुत ईजी है और सब लोग को ऐसे लगता है यार मेरे साथ ये नहीं होगा, ऐसा नहीं है। अभी ये फेज़ वन का जो एग्जाम हुआ था ना, कम से कम हंड्रेड स्टूडेंट ऐसे थे कि जो टाइम पे नहीं पहुँचे थे, टाइम पे नहीं पहुँचे थे, कुछ लोग गलत सेंटर पे चले गए। तो इसलिए ये सबसे इंपॉर्टेंट है, आपने इतनी पढ़ाई की है और अगर आप एग्जाम सेंटर पे कुछ लेट पहुँचेंगे, दूसरे जगह पे जाएंगे तो प्रॉब्लम होगा। इसलिए एक घंटे पहले वहाँ पे जाके बैठ लो। और इससे इसका एक अलग रीज़न भी ऐसा है कि आप जितना जल्दी वहाँ पर जाएंगे ना, तो आपका जो हार्ट बीट है वो सेटल हो जाएगा, आप उस एनवायरनमेंट से अवेयर हो जाओगे और आपको वो एंग्जाइटी नहीं रहेगी। अदरवाइज लोग क्या करते हैं, भागते भागते पहुंचते हैं पाँच मिनट पहले और फिर वो उनका बीपी हाई हो जाता है, फिर वो कभी लाइन पे आ ही नहीं सकते, फिर पेपर हो जाता है और फिर वैसे टेंशन में। तो ये पॉइंट बहुत इंपॉर्टेंट है, सिंपल लगता है और हमें लगता है कि मेरे साथ नहीं होगा, दूसरे के साथ होता है ऐसा, ऐसा बिल्कुल नहीं है। आप देखेंगे एक दो तो एग्जाम्पल आपको हंड्रेड परसेंट नहीं मिलेंगे, लेकिन ये जो वीडियो देख रहा है उनके साथ ऐसा नहीं होना चाहिए, ऐसे मुझे लगता है। ठीक है, ये पहला पॉइंट है, ईजी है। सेकंड है, अभी इंग्लिश का जो पेपर है ना, उसमें हैंडआउट में क्या दिया है देखो, कुछ भी हो जाने तो हमें सबकी प्रैक्टिस है। आप कब से, आप सालों से एमसीक्यू टाइप की एग्जाम देते आ रहे हैं, तो अगर सिर्फ एमसीक्यू टाइप है तो क्लिक कर दो, ठीक है। अगर उसमें वो बोलते हैं कि आपको एमसीक्यू टिक करके उसका एक्सप्लेनेशन देना है तो वहाँ पर जगह रहेंगी तो दे दो। तो इससे ना अननेसेसरी टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं। कुछ लोगों ने अननेसेसरी टेंशन लिया है कि सर कैसे होगा, एमसीक्यू हो गया तो एमसीक्यू दे दो, डिस्क्रिप्टिव है तो डिस्क्रिप्टिव लिखो, एमसीक्यू मार्क करके आंसर एक्सप्लेन करना तो वैसे कर दो। तो इसको बिल्कुल टेंशन नहीं, ये पॉइंट है ही नहीं। बस एक थोड़ा सा कुछ हमें क्या होता है ना, हमें स्टेटस को मेंटेन रखने का और रहने का एक आदत हो गया है। कुछ भी चेंज हो जाता है ना, हम इमीडिएटली टेंशन में आ जाते हैं, यार ऐसे कैसे हुआ, ऐसे कैसे हुआ। तो बिल्कुल टेंशन मत लीजिए, क्योंकि आपको कुछ भी पैटर्न हो आपको उसकी प्रैक्टिस है, बिल्कुल डरना नहीं है। अभी ये क्या है ना, फोकस ऑन एग्जाम, यानी कि आपका अभी एग्जाम चल रहा है, आप एग्जाम सेंटर में हो, तो आपके सामने जो क्वेश्चन है, मान लीजिए आप सेकंड क्वेश्चन पे हो, फोर्थ, उसी पर फोकस कीजिए। अदरवाइज मैंने देखा लोग इधर उधर देखते हैं, पेपर कैसे आ गया, ये क्या कर रहा है, वो क्या कर रहा है, तो आपको टेंशन आता है। तो इसलिए बिल्कुल नहीं, मैं तो कहता हूँ यहाँ पे फोकस ऑन एग्जाम भी नहीं है, फोकस ऑन क्वेश्चन कीजिए। ठीक है, मैं यहाँ पे लिखता हूँ क्वेश्चन आपके सामने जो क्वेश्चन है उस पर फोकस कीजिए, ये बिल्कुल मत सोचिए। और देखो ऐसा मत पूछे कि कितना सेफ है, सेफ कितना है। मुझे बताओ, अगर मैं कहूँगा कि थर्टी मार्क्स सेफ है तो आप थर्टी करके छोड़ देने वाले थोड़ी सी, ऐसा थोड़ी होने वाला है। तो आपको क्या करना है, आपका बेस्ट देना है, आपका बेस्ट देना है। बिल्कुल मत सोचिए ईजी है डिफिकल्ट है, बिल्कुल हंड्रेड परसेंट तुक्का मत मारिए, ठीक है, हंड्रेड परसेंट तुक्का मत मारिए। लेकिन जैसे पांच क्वेश्चन हैं, अगर आप दो एलिमिनेट कर पा रहे तो तीनों में से एक मारिए, ये मैं आपको कहता हूँ, ठीक है। एटलीस्ट दो ऑप्शन एलिमिनेट हो, होने के बाद ये तीन में से आप कोई भी मार लो, फिर कोई प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है। ये मेरा, ये मेरा अंडरस्टैंडिंग है इतने दस पंद्रह साल का। अगर आपको जो लगता है वो आप कर सकते हैं, ठीक है। ये मैं, ये मेरा सजेशन है, फाइनली डिसीजन आपका है। आप क्या दो ऑप्शन एलिमिनेट होने चाहिए, फिर तीन में से कौन सा भी मारेंगे तो आप निगेटिव में नहीं जाएंगे, हंड्रेड परसेंट निगेटिव में नहीं जाएंगे। अगर आपको इसका एक्सप्लेनेशन चाहिए मैं बता दूँ, जैसे पंद्रह क्वेश्चन है, ठीक है, पंद्रह क्वेश्चन में आपकी सिचुएशन ऐसी है, ठीक है, तो कोई भी मार्क कर दो, प्रोबेबिलिटी हिसाब से क्या है, वन थर्ड है, यानी कि आपके पाँच बराबर आएंगे, है ना, पंद्रह में से दस गलत आ जाएंगे, पाँच के कितने मार्क्स मिले, दस मार्क मिले, ठीक है, और बी दस गलत आ गए उसके कितने मार्क माइनस हो गए, ये होता है वन फोर्थ, यानी कि पाँच मार्क माइनस हो गए, यानी कि आपका नेट स्कोर आ गया पाँच, और पाँच ये स्कोर पॉजिटिव स्कोर बहुत बड़ा होता है, ठीक है। तो आपको समझ में आया कि अगर आप दो ऑप्शन एलिमिनेट कर पाते तो तीन में से कौन सा भी टिक कीजिए, फिर टेंशन नहीं, ठीक है। देखो फूड एंड स्लीप ये बहुत इंपॉर्टेंट है। तो अभी, अभी ये दोपहर है, ठीक है, शाम को आपको लाइट खाना है, आप कुछ भी ऐसा खा लेंगे जिससे आपका पेट खराब हो जाएगा या कुछ भी हो जाएगा, फूड पॉइजनिंग होता है लोगों को, एक्स्ट्रा ज़्यादा खा लिया, ये हुआ, जो बहुत खा लिया, नहीं नींद फिर ज़्यादा लग गई, ऐसा नहीं करना है, ठीक है। फूड नॉर्मल लेना है, बहुत नॉर्मल लेना है, एंड स्लीप अच्छी होनी चाहिए, क्योंकि सारा गेम दिमाग का है। अगर आपको अच्छी नींद नहीं आएगी तो कल फिर आपका ब्रेन जो है वो fully functional, fully hundred percent active stage में नहीं रहेगा, तो आपका परफॉर्मेंस अच्छा नहीं रहेगा। और क्या होता है, एनर्जी ड्रिंक, यानी कि जब आप एग्जाम सेंटर पे जाओगे तो जैसे वाटर बॉटल होती है ना, वाटर बॉटल, उसमें आप जैसे ग्लूकोज डाल सकते हैं या ओ आर एस का डाल सकते हैं, उससे क्या होगा, एनर्जी लेवल मेंटेन रहेगी। तो पानी की बॉटल अलाउ करते हैं तो पानी लेके जाइए। ये बहुत सिंपल वाली आ, ये टिप्स है, लेकिन ये बहुत, अगर ये इसमें से कोई बिगड़ गया तो फिर एग्ज़ाम गया। और ऑलरेडी आपको पता है सिर्फ बीस सीट है और <laughs> साढ़े तीन हज़ार लोग कॉम्पीट करने वाले हैं इसमें, और एक साठ पैंसठ लोगों को इंटरव्यू का कॉल आएगा, तो इसलिए ये अच्छे से कर लीजिए। और एक हंड्रेड क्वेश्चन है मैंने दिए है, उसका लिंक है, वो डाउनलोड करके जस्ट गो थ्रू कीजिए, ज़्यादा टेंशन मत लीजिए यहाँ पर, ठीक है। तो और मैं होप करता हूँ कि आप आ, में से सिक्सटी सेवेंटी लोग आए इंटरव्यू के लिए और हम इंटरव्यू का अच्छे से प्रिपरेशन करेंगे। और आप में से ही जो वीडियो देख रहे हैं फाइनल ट्वेंटी लोग IFSCA ज्वाइन करें, और फिर अगले साल आप मुझे इन्फॉर्मेशन दें कि नोटिफिकेशन कब आने वाला है, क्या होने वाला है, तो उसमें हम दोनों का ही बेनिफिट होगा। तो चलो, thank you for watching this video and all the best for your studies and upcoming examinations.